Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे मिनी मॉक का सेट नंबर 94। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चंस क्या गिवन है। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, यहाँ पर आपके पास ये सिंबल्स दिए हुए हैं, ठीक है। आपको इन कोड से फाइंड आउट करना है। उसने बोला कि which of the following expression indicates K is the uncle of M. K क्या है, वो अंकल है किसका, एम का। अगर के अंकल है मतलब वो मेल होना चाहिए और किसका, एम का, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर ऑप्शंस में देखता हूँ, देखिए आपको सबसे पहले यही चीज़ देखनी है कि के का जेंडर कहाँ पर फिक्स हो रहा है और वो मेल कहाँ है, ठीक है। इसमें अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से क्या है देखिए, पी इज सन ऑफ, मतलब क्या है, के सन होगा, ये तो हमें कंफर्म है, तो इसके होने के चांसेस हैं। यहाँ अगर बात करता हूँ तो इसका मतलब क्या है कि P is brother of Q, मतलब क्या है, जी कौन है, वो ब्रदर है किसका, के का। तो यहाँ से मैं के का जेंडर को फाइंड आउट नहीं कर सकता हूँ ना, इसलिए यहाँ से नहीं हो सकता, ठीक है। फिर मैं अगर यहाँ पर बात करूँ उसने वाला कि P is sister of Q, मतलब क्या, जी क्या है, सिस्टर है किसकी, के की, लेकिन के का जेंडर आपको क्लियर नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता है। इधर से अगर बात करूँ तो K is husband of D, इसके होने के चांसेस हैं। यहाँ से अगर बात करूँ तो डी क्या है, डी ब्रदर है किसका, के का, यहाँ से भी क्लियर नहीं हो पाएगा के का जेंडर, तो ये भी नहीं हो सकता। तो यही दो आपके पास क्या ऑप्शंस बचे, ठीक है। इन दोनों ऑप्शंस को हम एक बार चेक कर लेते हैं। अगर मैं बात करूँ आपसे फर्स्ट की, तो फर्स्ट में हम किस तरीके से करेंगे, K is son of B, K क्या है, वो सन है किसका, बी का, okay. And B is husband of G, B क्या है, वो हस्बैंड है किसका, जी का, okay. And G is son of D, G कौन है, जी सन है किसका, ओके। अब देखिए यहीं पर ये चीज़ क्या होगी हमारे पास, गलत होगी, क्योंकि इससे आपको क्या क्लियर था कि बी क्या है, बी हस्बैंड है किसका, जी का, और यहाँ से क्या मिल रहा है आपको कि जी क्या है, जी सन है, लेकिन यहाँ पर तो ये फीमेल है ना, तो ये सन तो हो नहीं सकता, इसलिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आपके पास राइट आंसर यही होना चाहिए। हम इसको एक बार चेक और कर लेते हैं। देखिए उसने क्या बोला, एम सिस्टर है किसकी, जी की, एम सिस्टर है जी की, ओके। उसके बाद जी क्या है, जी सन है किसका, बी का, ओके। एंड then B क्या है, बी ब्रदर है किसका, के का, ओके। बी ब्रदर है किसका, के का, okay. And then K, K क्या है, वो हस्बैंड है किसका, डी का, ओके। के हस्बैंड है डी का। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ, हम यहाँ से कंफर्म बोल सकते हैं ना कि के क्या है, के अंकल है किसका, एम का। इसका मतलब क्या है कि आपके पास राइट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन क्या है, in the following expression how is L related to G. Okay, L का रिलेशन क्या है जी के साथ, देखिए यहाँ से अगर मैं बनाना चाहूँ तो जी क्या है, जी वाइफ है किसकी, एम की, ओके, जी वाइफ है एम की, उसके बाद एम सन है किसका, एन का, ओके, एन हस्बैंड है किसका, के का, okay, and then K mother है किसकी, वो है एल की, ठीक है, के मदर है किसकी, एल की। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ how is L related to G, L का रिलेशन जी के साथ क्या है, नहीं मैं कुछ कंफर्म नहीं बता सकता हूँ, क्यों, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं देखूँ एल का आपके पास जेंडर क्लियर नहीं है ना, इसका मतलब क्या है, अगर मैं यहाँ से देखूँ सो ये क्या हो सकता है, सिस्टर इन लॉ हो सकता है किसका, जी का, और ब्रदर इन लॉ भी हो सकता है किसका, जी का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये और ये, मतलब क्या, ए और C, E one is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, which among the following option is true if the expression this is definitely true. Okay, हमें बताना है इसमें से कौन सा वाला ट्रू होगा अगर ये आपके पास एक्सप्रेशन ट्रू है। तो इसको अगर हम बनाएं तो क्या है, देखिए उसने बोला है कि M is husband of N. Okay, M क्या है, वो हस्बैंड है किसका, एन का। ओके, उसके बाद एन क्या है, एन मदर है किसकी, पी की। ओके, पी क्या है, पी वाइफ है किसकी, क्यू की। ओके, और क्यू क्या है, क्यू फादर है किसका, आर का। ओके, तो अगर मैं देखूं R is daughter of P, R daughter है पी की, इसको हम कंफर्म नहीं बोल सकते हैं। उसके बाद Q is son of M, Q क्या है, वो सन है किसका, एम का, नहीं। उसके बाद M is father in law of P, M क्या है, वो फादर इन लॉ है किसका, पी का, नहीं, ये तो आ, इसका फादर है, ये भी गलत है। उसके बाद R is grandson of M, R क्या है, वो ग्रैंडसन है, इसको भी मैं कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ। उसके बाद N is grandmother of R, okay, N कौन है, वो ग्रैंड मदर है किसकी, आर की, ये आपके पास एकदम सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है, उसने हमसे बोला है कि ऑल पेपर्स आर पेन, सारे के सारे पेपर्स क्या है, वो पेन है। ओके, उसके बाद सम पेन आर इरेजर, कुछ पेन क्या है वो इरेजर है। ठीक है, उसके बाद some eraser are not pencil, okay, कुछ इरेजर्स क्या है वो पेंसिल नहीं है, उसने हमसे ये चीज़ बोली। ठीक है, कुछ इरेजर्स आपके पास पेंसिल नहीं है, लेकिन आगे उसने हमने एक, एक बात और बोली क्या कि सम पेंसिल आर पेपर्स, इसका मतलब क्या है, मैं इसको इस तरीके से बनाऊंगा, सम पेंसिल आर पेपर, और कुछ इरेजर्स वो पेंसिल नहीं है। ठीक है, अब उसने कंक्लूजन में क्या बोला है कि some papers being pencil is a possibility, कुछ पेपर का ओके पेंसिल होना पॉसिबिलिटी है, कुछ पेपर का पेंसिल होना नहीं, ये तो कंफर्म ही है ना। उसने यहीं पर हमें बोल दिया था क्या कि कुछ पेंसिल आपके पास पेपर है, इसका मतलब ऑब्वियस है कि कुछ पेपर आपके पास पेंसिल होंगे, तो ये तो डेफिनेट है, इसकी पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, वो गलत हो जाएगी। उसके बाद सम पेपर्स आर इरेजर, कुछ पेपर्स क्या है वो इरेजर है, नहीं, इसको हम कंफर्म नहीं बोल सकते हैं। उसके बाद all pen being pencil is a possibility, सारे के सारे पेन का ओके पेंसिल होना पॉसिबिलिटी है। हम्म, यहाँ से अगर मैं चाहूँ, हाँ मैं बना सकता हूँ। कैसे, अगर मैं इसका डायग्राम बनाना चाहता तो देखिए इस तरीके से बना सकता था। ये आपके पास क्या है, पेपर है, ये आपके पास क्या है, पेन है, ठीक है। अगर मैं चाहता तो मैं इतना पेंसिल रख सकता था ना। देखिए उसके बाद क्या होता, अगर मैं चाहता तो इसको इरेजर मान लेता और इस पार्ट को मैं क्या बोल देता कि ये पार्ट आपके पास क्या नहीं है, पेन नहीं है, पेंसिल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए सारे हमारे पास स्टेटमेंट ट्रू और हैं। ऑल पेपर्स आर पेन, सारे के सारे पेपर्स क्या है वो पेन है, ट्रू। और उसके बाद some pens are eraser, okay कुछ पेन क्या है वो इरेजर है, ट्रू। उसके बाद some eraser are not pencil, कुछ इरेजर पेंसिल नहीं है, ये भी क्या है, ट्रू। उसके बाद सम पेंसिल आर पेपर, कुछ पेंसिल क्या है वो पेपर है, ये भी ट्रू। इसका मतलब क्या है, आपके पास all pen being pencil is a possibility, हाँ ये पॉसिबिलिटी है। उसके बाद some erasers are not paper, कुछ इरेजर्स पेपर नहीं है, उसने हमसे ये चीज़ बोली। सो, इसको मैं कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से ये दिख भी रहा है बट ऐसा कंफर्म नहीं है, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ओके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है हमारे पास, उसने बोला है some buses are train, okay कुछ बस क्या है वो ट्रेन है, okay. All trains are aeroplane, all trains are aeroplane, okay. And then all aeroplanes are ships, all aeroplanes are ships, okay. Some ships are rocket, okay कुछ शिप्स क्या है वो रॉकेट है, ठीक है। अब कंक्लूजन क्या है कि सम रॉकेट आर बस, कुछ रॉकेट क्या है वो बस है, ऐसा मैं कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ। उसके बाद all trains being ship is a possibility, सारे के सारे ट्रेन का शिप होना पॉसिबिलिटी है नहीं, ये तो डेफिनेट है इसलिए गलत हो जाएगा। उसके बाद some trains are not rocket, okay कुछ ट्रेन्स रॉकेट नहीं है, उसने हमसे ये चीज़ बोली, तो इसको मैं कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ, ऐसा इनसे, इनके बीच में ऐसा कोई रिलेशन तो दिया नहीं हुआ है मना करने वाला, तो इसलिए क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद some buses not being rocket is a possibility, कुछ बस का रॉकेट ना होना पॉसिबिलिटी है, कुछ बस का रॉकेट ना होना, हाँ ये चीज़ पॉसिबल तो यहीं पर दिख रहा है, इसकी पॉसिबिलिटी है, ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये दिया हुआ है, उसने हमसे बोला कि लॉस्ट रीप, हमें इसका कोड फाइंड आउट करना है। अगर मैं लॉस्ट को देखता हूँ तो लॉस्ट आपके पास यहाँ पर गिवन है और लॉस्ट आपके पास कहीं नहीं गिवन है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ आपके पास कोई एक ऐसा कोड जो कि और कहीं नहीं दिया हो, ये कोड आपके पास दिया हुआ है, एंड का कोड भी आपके पास दिया हुआ है, डॉलर का कोड नहीं दिया हुआ है, प्लस का कोड यहाँ पर दिया हुआ है। तो इसका मतलब क्या, एक चीज़ ऑब्वियस है, इसका कोड क्या होगा, डॉलर होगा। ठीक है, तो अगर मैं यहीं से देखता हूँ, देखिए ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, इसका राइट आंसर यही होना चाहिए। एक बार रीप को और देख लेते हैं हम। रीप की अगर बात करूँ यहाँ पर गिवन है और कहीं रीप नहीं गिवन ना, तो आपके पास यहाँ पर एक ऐसा कोड होना चाहिए जो कि और कहीं नहीं हो। ये नहीं हो सकता वो, ओके, ये नहीं हो सकता वो, ये नहीं हो सकता वो, यही होगा इसका राइट आंसर इसका सी ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये है, इसमें उसने हमसे क्या बोला है कि आपको what is the code, इसके कोड को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ये आपके पास किसका कोड है, अगर मैं देखता हूँ यहाँ और यहाँ पर, इन दोनों में आपके पास कॉमन क्या है, देखिए आपके पास विंड कॉमन है और आपके पास द कॉमन है। ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर बात करूँ आपके पास देखिए क्या क्या चीज़, एक तो ये दोनों कॉमन है फाइन, और ये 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 दोनों भी कॉमन है, लेकिन अगर मैं इसकी बात करूँ ये यहाँ भी कॉमन है, तो अगर मैं तीनों में कॉमन की बात करूँ वो दा है। ठीक है, विंड नहीं है, इसका एक चीज़ कंफर्म है, आपके पास ये कोड किसका है, विंड का है। तो इसमें से क्या ऑप्शन हो सकता है, आ, ये ऑप्शन हो सकता है, ये सॉरी ये ऑप्शन नहीं होगा, ये तो वाइल्ड है ना, ये नहीं होगा। विंड ये हो सकता है, ये भी हो सकता है, इन दोनों के होने के चांसेस हैं बस। ठीक है, उसके बाद अगर मैं एट द रेट की बात करता हूँ, एट द रेट यहाँ पर गिवन है और कहीं नहीं गिवन है। ठीक है, तो आपके पास एक कोई ऐसा वर्ड होना चाहिए जो कि ऊपर और कहीं नहीं दिया हुआ, इन वो नहीं है, सिक्सटी होने के चांसेस हैं, सेकेंड्स इसके भी होने के चांसेस हैं, गॉन वो नहीं है, इन दोनों में से होने के चांसेस हैं। ये क्या हो सकता है, या तो सिक्सटी हो सकता है या फिर सेकंड हो सकता है। ठीक है, इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये आपके पास क्या है, यहाँ से देखिए हमने देखा ही था ये दा का कोड है, फाइन। सो अभी भी मैं अगर देखूँ तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क की अगर बात करता हूँ तो क्वेश्चन मार्क क्या था आपका, सिर्फ यहीं पर गिवन था। ठीक है, और ये कोड किसका था, रीप का था, हम फर्स्ट में भी निकाल चुके हैं। इसका मतलब क्या है, इसका अगर राइट आंसर देखूँ तो क्या हो जाएगा, ईदर बी और सी, बी और सी में से कोई भी हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर गिवन है, इसको देखिए उसने बोला कि which of the following code is definitely not represents ये। ओके, उसने क्या बोला है कि कौन सा एक ऐसा कोड है जो कि कंफर्म है वो इसको रिप्रेजेंट नहीं करेगा।
ठीक है, तो देखिए अगर मैं बात करूँ ही की, ही आपके पास कोड यहाँ पर कहीं नहीं गिवन है, तो इसका कोड कुछ भी हो सकता है। मतलब क्या, यहाँ पर अगर मैं देखूँ ये कोड भी हो सकता है, ये कोड भी हो सकता है, ये दोनों कोड्स हो सकते हैं, ये दोनों कोड्स हो सकते हैं, ये कोड्स, ये कोड्स, अभी इसमें से कोई भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद लॉस्ट की अगर बात करता हूँ तो लॉस्ट देखिए यहाँ पर गिवन है, फाइन, और कहीं लॉस्ट गिवन नहीं है। और फर्स्ट में हम इसको फाइंड आउट भी कर चुके हैं, कौन सा ये कोड था। ठीक है, इसका मतलब क्या है, अगर मैं देखूँ आपसे इस ऑप्शन में ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये आपके पास डेफिनेटली नहीं होगा, ये हो सकता है, ये हो सकता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, क्योंकि हमें कंफर्म है ना। यहाँ पर आपके पास ये कोड क्या था, कंफर्म था, ठीक है, और यहाँ पर गिवन ही नहीं है, इसका मतलब क्या एक चीज़ कंफर्म है आपका सी इसका राइट आंसर नहीं हो सकता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर कोडेड इनइक्वालिटीज़ दी हुई है, तो इसको बना लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं डायग्राम बनाता हूँ तो greater than, less than, greater than equal to, less than equal to और इक्वल टू। फाइन, उसने हमसे क्या बोला कि हैश किसके लिए, P is smaller than Q, मतलब क्या हैश आएगा यहाँ पर, और उसके बाद कॉपीराइट किसके लिए, P is greater than Q, okay. उसके बाद पाई किसके लिए कि P is either smaller और इक्वल, या तो स्मॉलर है या फिर इक्वल है। डॉलर किसके लिए, P is either greater और इक्वल, यह है डॉलर। परसेंटेज किसके लिए, P is neither smaller not equal, यह है परसेंटेज। ठीक है, अगर मैं देखूँ जे और एल, एल और जे, ठीक है, तो एल से मैं जे राइट टू लेफ्ट जाऊंगा, जो भी साइन गिवन होगा मैं इसको ऑपोजिट साइन यूज़ करूंगा, परसेंटेज गिवन है मैं इसी को यूज़ करूंगा, उसके बाद डॉलर गिवन है मैं हम्म, इसको यूज़ करूंगा। इन दोनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है, पाई होना चाहिए था, लेकिन गिवन क्या है, परसेंटेज, इसलिए क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद अगर मैं जे और एल की बात करता हूँ तो जे से एल आप लेफ्ट टू राइट जाएंगे, जो भी साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा। डॉलर गिवन है यहाँ पर टिक लगा दिया, परसेंटेज गिवन है यहाँ पर टिक लगा दिया, इनके बीच में क्या होना चाहिए, यहाँ पर डॉलर होना चाहिए, लेकिन गिवन क्या कॉपीराइट है, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। दोनों आपके पास क्या हो गए, रॉन्ग हो गए, और दोनों में आपके पास अगर मैं एलिमेंट्स की बात करूँ तो सेम है। तो एक बार यहाँ पर चेक कर लेते हैं क्या इधर और की कंडीशन लग सकती है। इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ कि एल परसेंटेज, मतलब क्या L is equals to J, और इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, J is greater than L या फिर L is less than J, ये दोनों चीज़ें मैं लिख सकता हूँ ना। ठीक है, उसके बाद अगर मैं देखूँ तो एल से जे आपके पास रिलेशन क्या बन रहा था, एल से जे आपके पास रिलेशन यही तो बन रहा था ना, मतलब क्या एल और जे के बीच में रिलेशन था लेस देन और इक्वल टू, और वही दोनों यहाँ पर गिवन है। इसका मतलब क्या है, डेफिनेटली ये क्या होगा आपका ईदर और कंडीशन लग जाएगी यहाँ पर, ईदर फर्स्ट और सेकंड is true. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर मैं देखूँ तो उसने टी और डब्ल्यू के बीच में रिलेशन पूछा है। टी आपके पास यहाँ पर गिवन है, डब्ल्यू आपके पास यहाँ पर गिवन है। आप टी से डब्ल्यू कैसे आ सकते हैं, लेफ्ट टू राइट जाएंगे, जो भी साइन गिवन होगा मैं वही साइन यूज़ करूँगा।
परसेंटेज गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। पाई गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। हैश गिवन है, यहाँ पर टिक लगा दिया। हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है? हैश की है। और हैश यहाँ पर गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा? ट्रू हो जाएगा। उसके बाद अगर मैं यू और आर की बात करता हूँ तो यू आपके पास यहाँ पर गिवन है, आर आपके पास यहाँ पर गिवन है। आप यू से आर कैसे आ सकते हैं? आप राइट टू लेफ्ट जाएंगे, मतलब जो भी साइन गिवन होगा मैं उसका ऑपोजिट साइन यूज़ करूँगा। कॉपीराइट गिवन है मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा। उसके बाद डॉलर गिवन है मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा। परसेंटेज गिवन है मैं यहीं पर यूज़ करूँगा। इन तीनों में से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है? डॉलर हैश की है, लेकिन यहाँ पर क्या गिवन है आपका? पाई गिवन है, इसलिए क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Only first one is true. ठीक है, सो I hope जितने भी आज हमने क्वेश्चंस किए वो सब आपको समझ में आए होंगे। Thank you so much.